Pati patni में है इतनी अनबन की तलाक तक पहुंच गई है नौबत, तो ये उपाय आज ही करें, जिसे करने से दोस्तों पति पत्नी में बढ़ेगा इतनी प्यार, इतनी मोहब्बत कि दोस्तों आप भी हैरान रह जाएंगे। तो क्या है उपाय जिसे करने से दोस्तों pati patni me anban का समाधान कर सकते हैं और ये समाधान आप तुरंत हासिल कर सकते हैं। जानने के लिए हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। इसे जानने के बाद दोस्तों आपका काम निश्चित तौर पर बनना लाजमी है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों पति पत्नी का रिश्ता एक खट्टा मीठा सा होता है। कभी इसमें प्यार होता है तो कभी इसमें तकरार होता है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि तो पति पत्नी के झगड़े अलग होने का कारण बन जाएं। इसके लिए ज़रूरी है कि पहले ही इसके उपाय सही तरीका ढूंढ ढूंढ लें, ताकि दोस्तों आपको भी आसानी हो पति पत्नी का रिश्ता अच्छे तरीके से चलाने में। तो आज मैं जो इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ वो है दोस्तों pati patni me anban dur karne ke upay, pati patni में प्यार कैसे बढ़ाएं। तो जानने के लिए हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और पति पत्नी में बेशुमार मोहब्बत बढ़ाने के लिए उपाय आप कर सकते हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम बहुत से तरीके टोटके लेकर आते हैं pati patni me pyar बढ़ाने के, और साथ में दोस्तों बिना मंत्र किसी को वश में करने के, किसी अपने पति को दीवाना कैसे बनाएं, किसी को वश में कैसे करें। तो दोस्तों इसके लिए आप हमारे YouTube channel को आज ही सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और दोस्तों ताकि हर वीडियो की समस्या जो भी आपकी उसका निवारण आप करवा सकें। तो आइए आप जानते हैं कि कैसे आप सफल हो सकते हैं, आप भी दोस्तों पति पत्नी में झगड़ों को समाप्त कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों रिश्ता चाहे कोई भी हो, हल्की नोकझोंक तो हर रिश्ते में होती है, लेकिन अगर बात की जाए पति पत्नी के रिश्ते की तो इसे बहुत संभाल कर चलना पड़ता है, चलाना पड़ता है। अगर पति पत्नी की बीच ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं तो इसका रिश्ता ख़राब होने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता, क्योंकि दोस्तों बहुत ही ये नाजुक रिश्ता होता है। ऐसे में अगर आप पति पत्नी की लड़ाई झगड़े कम करना चाहते हैं तो ये उपाय आपके लिए बहुत कारगर हैं, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट साबित होगा इससे आपको। तो दोस्तों हमारे साथ अंत तक बने रहे। मैं आपको बताने जा रहा हूँ अब वो उपाय जिसे करने से दोस्तों pati patni me anban का दोस्तों आप खात्मा कर सकते हैं। तो क्या करना है, सिंदूर से मैं आपको एक उपाय बताता हूँ कि सिंदूर के साथ कैसे आप pati patni में मोहब्बत को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों रात भर अपने पति के तकिए के नीचे सिंदूर रख देना है। एक पत्नी एक उपाय कर सकती है, और सुबह सिंदूर का आधा भाग घर में गिरा दे और बचा हुआ आधा सिंदूर महिला अपनी मांग में सजा ले। ऐसा करने से पति पत्नी के बीच झगड़ा समाप्त हो जाएगा। इसके अलावा रविवार की रात पति के गद्दे के नीचे थोड़ा सा सिंदूर बिखेर कर सुबह उस सिंदूर को महिला अपने मांग में लगाए तो ये तरीका बहुत ही कारगर होता है एक दूसरे में प्यार बढ़ाने का, इसे करने से बहुत ही जल्द इसमें सफलता भी आपको मिलती है। अब नंबर दो आता है कि दोस्तों मिठाई के साथ कैसे एक दूसरे में मोहब्बत बढ़ा सकते हैं। ये कोई भी आप उपाय एक अपना सकते हैं जिससे कि आप सफल हो जाएं अपने कार्य में। तो मिठाई के साथ है कि शुक्रवार के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को दोस्तों रस वाली मिठाई का भोग लगाने से फ़ायदा होता है। भोग में चढ़ाई गई मिठाई को प्रसाद के तौर पर दंपति ग्रहण करेगी, पति पत्नी एक दो आ, एक दूसरे ने खाना है। और दोस्तों अपने कार्य नियमित दाम्पत्य जीवन में सुखमय बनाने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है। ये आप अपना सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में आ रही समस्याओं का निवारण कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी प्रॉब्लम काफ़ी समय से चल रही है, आपने बहुत उपाय अपनाए लेकिन सफलता एक में फिर भी, भी नहीं मिली, तो मैं आपके लिए एक उपाय ये तरीका बता रहा हूँ जो आप अपना सकते हैं कि दोस्तों पति पत्नी की कुंडली चेक करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि किसी प्रकार का कोई ग्रह दोष ना हो आपकी ज़िंदगी जीवन में। तो दोस्तों इसके लिए आप हमारे दिए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अपने दोस्तों दिए नंबर पर कॉल कर आप अपनी कुंडली के बारे में बताएं, अगर बनी हुई है, अगर नहीं बनी हुई तो क्या करना है कि अपनी कुंडली बनवाएं, उसके पश्चात उसमें कोई ग्रह दोष तो नहीं है जिसके चलते आपके जीवन में प्रॉब्लम आ रही है कि बात बात पर लड़ाई झगड़े का कारण बन जाता है। तो ये समस्याओं का निवारण तभी होगा जब आपको पूरी दोस्तों पता होगा, कारण पता होगा कि किस वजह से लड़ाई झगड़े बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों ये क्रिया आप हमारे दिए नंबर पर कॉल कर जान सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो दोस्तों लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे नए तरीके टोटकों के साथ।